अच्छा, अब स्प्लिटिंग वाले केस के अंदर ना, अब आपने याद रखना है कि जो हमारे पास एक होती है फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग का मतलब ये होता है कि आपका एक वाल्व पहले बंद हो रहा है और एक वाल्व बाद में बंद हो रहा है, this is known as splitting, ठीक है। अगर इसमें ऑल्ट्रेशन आ जाए, काम इनवर्स हो जाए या कोई बहुत डिले हो जाए आपका वाल्व बंद होने में, that is known as pathological splitting. उसके अंदर हम देखेंगे कि वो वाइड स्प्लिटिंग भी हो सकती है, फिक्स भी हो सकती है और पैराडॉक्सिकल भी हो सकती है। सबसे पहले बात करते हैं फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग की। आपने बच्चों एक बात याद रखनी है कि जो हमारा अयोटा होता है ना, ये अयोटिक वाल्व, ये पहले क्लोज होता है, फर्स्ट ये क्लोज होता है, नंबर वन इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप साथ साथ लिखते जाइएगा। जो हमारे पास बच्चों जो दूसरा होता है ना, पल्मोनरी वाल्व बाद में बंद हो रहा होता है, ठीक है। अब इसकी रीजन क्या है कि पल्मोनरी वाल्व लेट बंद हो रहा होता है। ये देखिए, मैं अब आपको यहाँ पर ना डायग्रामेटिकली समझाता हूँ। ये हमारे पास heart है ऐसे, ये क्या है, राइट एट्रियम है, ये लेफ्ट एट्रियम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर और ये राइट वेंट्रिकुलर है। देखें हमारी ना, मैंने आपको बताया था कि एक सुपीरियर वेना कैवा होती है और एक इंफीरियर वेना कैवा होती है। सबसे पहले ब्लड आता तो बच्चों इसके अंदर है ना, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। जब इसके अंदर ब्लड आएगा फिर ही हमारा आगे लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकुलर के अंदर ब्लड जाएगा ना। तो देखें पहले ब्लड आ रहा है किसके अंदर, हमारा राइट साइडेड ऑफ heart के अंदर, ठीक है। जब राइट साइडेड ऑफ heart के अंदर ब्लड आ रहा है तो बच्चों इसने पहले ब्लड को बाहर निकालना है, फिर आपके किसको मिलेगा, लेफ्ट साइड ऑफ heart को मिलेगा। इसीलिए क्या होगा, जो हमारा पल्मोनरी वाला एरिया, राइट साइड वाला एरिया, वो वेल्व बाद में बंद होगा क्योंकि उसके अंदर अभी ब्लड आ रहा है। तो जिसके अंदर बाद में जाना वो पहले क्लोज हो जाएगा, अयोटा वाला पहले क्लोज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें से ब्लड आना ही राइट वेंट्रिकुलर राइट इसके अंदर पल्मोनरी के जरिए, ठीक है। जब ये निकालेंगे फिर ही तो इसके अंदर आएगा, इसीलिए क्या होगा, जब ये बंद होगा फिर ही ब्लड आगे जाएगा, ठीक है। जब ये निकालेगा बाहर फिर ही ब्लड आगे लेफ्ट साइड पर जाएगा, इसीलिए राइट वाला क्या करेगा, टाइम लेगा। अब देखें हमारा ड्यूरिंग इंस्पायरेशन ना, जब हम सांस लेते हैं, that is known as inspiration, हमारा ड्यूरिंग इंस्पायरेशन जो heart की तरफ वेनस रिटर्न है ना, जो वेन्स लेके जाती हैं heart की तरफ ब्लड, वो क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है। जब हमारा वेनस रिटर्न इंक्रीज करेगा, राइट साइड ऑफ heart को ज्यादा से ज्यादा ब्लड नहीं मिलेगा। जब राइट साइड ऑफ heart को ब्लड ज्यादा से ज्यादा मिलेगा तो वो उतना लेट क्लोज नहीं होगा, इसीलिए जो हमारा पल्मोनरी वेल्व है वो बाद में बंद होता है, अयोटिक वेल्व पहले बंद हो जाता है। ये रामलीला समझ में आ गई आपको? जल्दी जल्दी बताएं, ये समझ में आ गया पॉइंट? ये वाला पॉइंट समझ में आ गया? हाँ जी, बाकी को आ गया?
बताएं बताएं, फिर आगे कंटिन्यू करें कि राइट साइड वाला बाद में बंद होता है क्योंकि हमारी बॉडी का जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो पहले राइट साइड ऑफ heart पे जाता है, उसके बाद वो जाता है लेफ्ट पे, इसीलिए जो अयोटा वाला वेल्व है वो पहले बंद हो जाएगा, जो पल्मोन ये पल्मोनरी वाला ये बाद में बंद हो जाएगा। This is known as physiological splitting, ये नॉर्मल है, ठीक है। आसिफ ने पहले क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा वेल्व पहले बंद होगा जब हम कार्डियक साइकिल पढ़ रहे थे, तो आपने बताना अयोटिक वेल्व, उसकी मैंने आपको रीजन बता दी क्यों, ठीक है। ये एग्जामिनर पूछते हैं, याद रखिएगा ये सारी बातें। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, इंस्पायरेशन किया उसने, इंट्राथोरेसिक जो उसका प्रेशर है वो डिक्रीज कर गया। जब उसका इंट्राथोरेसिक प्रेशर डिक्रीज कर गया, वेनस रिटर्न इंक्रीज कर गया, वेनस रिटर्न इंक्रीज किया, राइट वेंट्रिकुलर फिलिंग ज्यादा होगी, राइट वेंट्रिकुलर फिलिंग ज्यादा होगी, स्ट्रोक वॉल्यूम ज्यादा हो गया, इजेक्शन फ्रैक्शन ज्यादा होगी, इजेक्शन टाइम ज्यादा हो गया, पल्मोनरी वेल्व क्लोज क्या होगा, लेट होगा क्योंकि अभी ब्लड आ रहा है उसके अंदर, ठीक है। आपने ये बात र-, पल्मोनरी इंपिडेंस क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। क्यों? पल्मोनरी इंपिडेंस का मतलब ये है कि वेनस रिटर्न की वजह से राइट वेंट्रिकुलर अभी फिल हो रहा है, इसीलिए क्या कर जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी इसके अंदर, ठीक है। Which contribute to delay the closure of the pulmonary valve. This is known as physiological splitting. इसमें से क्वेश्चन नहीं आता है, ये एग्जामिनर वैसे पूछता है कि पहला वाल्व कौन सा बंद होता है, बस दैट्स इट। रीजन बता दी, वेनस रिटर्न उसका आ रहा राइट साइड heart की तरफ, वही बात। अब बात करते हैं बच्चों वाइड स्प्लिटिंग की। वाइड स्प्लिटिंग क्या होती है? जब भी आपकी पल्मोनरी स्टीनोसिस या आपका राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाए, ठीक है, ये दोनों सप्लाई करते हैं आपके राइट साइड ऑफ heart को, ठीक है। ये राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक किसको सप्लाई कर रही होती है? आपके राइट साइड ऑफ heart को सप्लाई कर रही है। अब जब देखें कि किसी पेशेंट के अंदर राइट बंडल जो ब्रांच है वो आपके राइट साइड ऑफ heart को सही तरह सप्लाई नहीं कर रही, वो और डिले नहीं होगा बंद होने में, डेफिनेटली वो और टाइम लेगा बंद होने में। पल्मोनरी स्टीनोसिस वाला पेशेंट है, देखें ये heart है, ये यहाँ पे तंग हो गया, पल्मोनरी वेल्व, ब्लड कम बाहर जा रहा है, स्लो बाहर जा रहा है, कम जा रहा है ना, नॉर्मली 20 एम एल जा रहा था, फॉर एग्जाम्पल नॉर्मली 20 जा रहा था, पल्मोनरी स्टीनोसिस की वजह से 10 जा रहा है, तो ब्लड कम जा रहा है ना, तो उतना ज्यादा टाइम नहीं लेगा बंद होने में वेल्व, डेफिनेटली उतना ज्यादा क्या करेगा, टाइम लेगा बंद होने में। तो इसके अंदर हम कौन सी स्प्लिटिंग देते हैं, वाइड स्प्लिटिंग देखते हैं, ज्यादा टाइम ले रहा है, ठीक है, समझ आ गई। इसके अंदर जो heart साउंड सुनेंगे, लब तो हमने सुन ही ली एस वन की वजह से, तो जो हम दूसरी सुनेंगे वो सुनेंगे डब सुनते हैं ना नॉर्मली, लब डब सुनते हैं, इसके अंदर होगी लब ड्रब की आवाज आएगी ऐसे, ठीक है। दूसरी हमारी डिले हो रही है एस टू वाली, ठीक है, लब ड्रब सुनेंगे इसके अंदर। समझ आ गई? हाँ जी, ये वाला पॉइंट समझ में आया। वाइड स्प्लिटिंग क्या होती है? राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक होगी, पल्मोनरी स्टीनोसिस होगी, ज्यादा टाइम लिया उसने क्लोज होने के अंदर, ठीक है। ये हम ड्यूरिंग इंस्पायरेशन सुनते हैं, ये भी एमसीक्यूज आता है। Cause delayed pulmonic, pulmonic sound specially on inspiration. क्यों? इंस्पायरेशन की वजह से और क्या हो रहा है इसके अंदर, वेनस रिटर्न ज्यादा आ रहा है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी याद रखिएगा। यहाँ तक क्लियर है? बोर तो नहीं हो रहे यार? अगर कोई बोर हो रहे तो माइक ऑन करके बात कर सकता है। क्लियर है यहाँ तक? जल्दी जल्दी बताएं, फिर आगे फिक्स स्प्लिटिंग को डिस्कस करें। हाँ जी, इंट्राथोरेसिक प्रेशर डेफिनेटली कम होगा इसके अंदर, ठीक है जी। बाकियों को समझ आ रही है? बाकी किधर गए, सो तो नहीं गए? ठीक है जी, आ रही है सबको आ रही है। अच्छा ओके, अब बात करते हैं फिक्स स्प्लिटिंग के अंदर। अब फिक्स स्प्लिटिंग के अंदर ना देखें, ये फॉर एग्जांपल इसको मैं जरा एक नीट जगह पर ना दोबारा बना देता हूँ। फिक्स्ड स्प्लिटिंग के अंदर क्या होता है देखें जी, फिक्स स्प्लिटिंग के अंदर देखें जी, ये बना दिया एक heart ऐसे करके, ठीक है। ये लेफ्ट एट्रियम, ये राइट एट्रियम, ये राइट वेंट्रिकुलर और ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर। ये हमारे पास एट्रियल सेप्टा और ये हमारे पास क्या है, वेंट्रिकुलर सेप्टा, ठीक है। दो सेप्टा होते हैं जो बर्थ के बाद क्लोज हो जाते हैं, ठीक है, एट्रियल सेप्टा क्लोज ताकि ब्लड एक्सचेंज ना हो सके। अब किसी पेशेंट के अंदर क्या है, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है। देखें इसके अंदर पता क्या होगा, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट के अंदर ये देखें, ये ब्लड आया जी इस तरह आफ्टर बर्थ हमारे पास आया लेफ्ट एट्रियम के अंदर क्या आया, हमारा ब्लड आया, ठीक है। अब ये एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है, ये सेप्टा बंद ही नहीं हुआ, ये सेप्टा ऑन है। ब्लड जब इधर आएगा ना लेफ्ट एट्रियम से, ये जब देखेगा जी ये वाला सुराख तो खुला हुआ है, सेप्टा सुराख होता ना, तो ब्लड फौरन से भाग के ना आपका राइट एट्रियम की तरफ चला जाएगा, ठीक है। जब आपका ब्लड फौरन से भाग के राइट एट्रियम में चला जाएगा, इधर हमारे पास बच्चों पड़ा ट्राइकस्पिड वाल्व, ब्लड फौरन गया ट्राइकस्पिड में, ट्राइकस्पिड से वो किधर गया दोबारा राइट वेंट्रिकुलर के अंदर गया। जब वो राइट वेंट्रिकुलर के अंदर गया, दोबारा राइट वेंट्रिकुलर के अंदर ओवरफिलिंग हो रही, ज्यादा से ज्यादा ब्लड हो रहा है, ठीक है। जब ज्यादा ओवरफिलिंग हो रही है, ज्यादा वेंट्रिकुलर में ब्लड आ गया है, जो पल्मोनरी वाल्व है वो दोबारा टाइम लेगा बंद होने के लिए, ठीक है।
This is known as fixed splitting, ठीक है। Heard in the ASD, left to right shunt हुआ इसके अंदर, राइट एट्रियम का प्रेशर बढ़ गया, राइट वेंट्रिकुलर में ज्यादा से ज्यादा वॉल्यूम गया, पल्मोनरी वाल्व ने दोबारा टाइम लिया बंद होने के लिए। This is known as fixed splitting. और आपने हमेशा बात याद रखनी है कि ये इंडिपेंडेंट ऑफ respiration है। मतलब क्या है इस पे, इसका यहाँ पे कि ये इंस्पायरेशन पे डिपेंड नहीं कर रहा। मैंने आपको कहा था कि इंस्पायरेशन की वजह से क्या हो रहा था बच्चों, वेनस रिटर्न इंक्रीज कर रहा था। जब वेनस रिटर्न उसका इंक्रीज कर रहा था तो राइट एट्रियम के अंदर प्रेशर इंक्रीज आ रहा था, ठीक है। अब इसके अंदर, इसके अंदर वेनस रिटर्न हमारा नॉर्मल है, ठीक है, ठीक है, वेनस रिटर्न नॉर्मल है। इशू किधर है, एट्रियल सेप्टा में इशू है। एट्रियल सेप्टा की वजह से ब्लड ज्यादा से ज्यादा इधर जा रहा है, ना कि वेनस रिटर्न की वजह से, इसीलिए ये इंडिपेंडेंट ऑफ respiration है। ये वाला पॉइंट समझ में आ गया? जल्दी जल्दी बताएं। हाँ जी, क्लियर है यहाँ तक? किसी को ये पॉइंट नहीं समझ में आया मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। एग्जामिनर पूछता है इंडिपेंडेंट ऑफ respiration पे कौन सी स्प्लिटिंग सुनते हैं, तो आपने बताना है जी एट ये वाली फिक्स स्प्लिटिंग। अगर वो पूछे एक पेशेंट है, उसको हमारे पास एक बच्चे है अभी, ठीक है, दो महीने का बच्चा है, उसके अंदर एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट है, अगर वो पूछे हम कौन सी इसके अंदर स्प्लिटिंग सुनेंगे, तो आपने बताना है फिक्स स्प्लिटिंग सुनेंगे। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ ये वाला पॉइंट। देखें यहाँ से वेनस रिटर्न आ रहा था किधर, हमारा राइट एट्रियम की तरफ। बात गौर से सुनना अली अहमद, आप ये बा, ये वाली बात गौर से सुनना। मैंने आपको पा-, कहा था कि वेनस रिटर्न आता है किधर आपका राइट एट्रियम से, राइट एट्रियम से फिर वो जाता है राइट वेंट्रिकुलर के अंदर, फिर जो पल्मोनरी वाल्व वो इसीलिए डिले बंद होता है, टाइम लेता है बंद होने में as compare to aortic valve, क्योंकि अभी हमारे पास राइट वेंट्रिकुलर के अंदर ब्लड आया होता है। नॉर्मली पता क्या होता है, देखें राइट एट्रियम में ब्लड आया, वो आया था 50 एम एल, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं। अब 50 का 50 यहां जाएगा और इसको लगेगा टाइम। नॉर्मल ये हो रहा था, थोड़ा टाइम लगता था, पहले लग रहा था, मैं आपको बताता हूँ 0.1 सेकंड लग रहा था पहले, ठीक है, क्यों? क्योंकि हमारे पास राइट वेंट्रिकुलर में पहले ब्लड आया। अब किसी पेशेंट के अंदर क्या हुआ, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हो गया। अब जब किसी पेशेंट के अंदर एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हो गया तो मुझे ये बताएं, पहले इसके अंदर 50 एम एल आ रहा था ब्लड वेनस रिटर्न की वजह से, अब जो लेफ्ट एट्रियम में भी ब्लड आ रहा है ना, सेप्टा ओपन है, वो आगे दोबारा चला जाता है राइट एट्रियम में। 50 ये था, फॉर एग्जांपल 50 इसमें और ऐड कर लो, कितना हो गया, 100 एम एल हो गया। अब 100 एम एल को टाइम भी उतना लगेगा इसके अंदर राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकुलर को पल्मोनरी वाल्व को क्लोज करने में, ठीक है। जब उसको उतना ही ज्यादा टाइम लगेगा, पहले लग रहा था फॉर एग्जांपल 0.1 सेकंड, एग्जांपल दे रहा हूं, अब लग रहा है उसको 0.10 सेकंड, और डिले नहीं होगा वॉल, और डिले होकर क्लोज नहीं हो रहा होगा। इसके अंदर जो इशू आ रहा है वो किधर आ रहा है, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट की वजह से इशू आ रहा है ना। वेनस रिटर्न तो उतना का उतना ही है, वो तो ज्यादा नहीं होना हमारा, वो तो 0.1 सेकंड वाला ही था, वो तो 50 एम एल वाला ही था, इसीलिए इसके अंदर क्या होगा, इंडिपेंडेंट ऑफ respiration, इंस्पायरेशन पे ये डिपेंड नहीं करेगा।
इसके अंदर पता क्या होगा, पहले हम सुन रहे थे लब ड्रब, अब इसके अंदर सुन, सुनेंगे हम लब ड्रब की तरह और वो लंबा, वो लंबा हो जाएगा, ठीक है, वो साउंड और डिले हो जाएगा। समझ आ गई वाली पॉइंट? जी जी, सिस्टोलिक इजेक्शन मर्मर ये, अ, तो की उसके अंदर एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट या वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट के अंदर जाके देखेंगे। अभी बस इतना रो फिजियोलॉजी पे रहे। ये वाला पॉइंट क्लियर है सबको? ठीक है जी। अब हमारे पास लास्ट है पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। नॉर्मली पता मैंने आप इसके अंदर ना इसका दूसरा नाम लिख लें, पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग का दूसरा नाम है रिवर्स स्प्लिटिंग, ठीक है। अब नाम से ही पता चल रहा है रिवर्स, पहले क्या हो रहा था, अयोटा पहले बंद हो रहा था और पल्मोनरी बाद में बंद हो रहा था ना, इसके अंदर काम रिवर्स हो जाएगा, इसके अंदर पल्मोनरी पहले बंद हो जाएगा, अयोटा बाद में बंद होगा। उसकी कॉजेज देखते हैं, ऐसी कौन सी कॉजेज हैं जो आपकी रिवर्स स्प्लिटिंग करवा सकती हैं। Number one important cause, for example किसी के अंदर आयोटिक स्टीनोसिस है, आयोटिक स्टीनोसिस वाला पेशेंट है बच्चों, आयोटिक स्टीनोसिस वाले पेशेंट के अंदर क्या होगा, अयोटा से ब्लड बाहर जा ही नहीं सकेगा पूरा, वो ज्यादा टाइम लेगा बंद होने में अयोटा, ठीक है। अगेन दिस इज heart, ये अयोटा, ये लेफ्ट वेंट्रिकुलर, ये अगर तंग हो गया, स्टीनोसिस हो गई है, तो ब्लड सही तरह बाहर नहीं जा रहा, जब ब्लड सही तरह बाहर नहीं जा रहा तो ये क्लोज होने में टाइम ले रहा है, जब ये क्लोज होने में टाइम ले लेगा तो अयोटिक वेल्व बाद में बंद होगा इसके अंदर, ठीक है। अयोटिक वेल्व क्या करेगा, बाद में बंद होगा। अयोटिक स्टीनोसिस पहली important cause. Second cause, left bundle branch block. Left bundle branch भी आपके लेफ्ट साइड को ही सप्लाई करती है। जब आपकी लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो जाएगी तो लेफ्ट को सही तरह सप्लाई नहीं मिलेगी, जब लेफ्ट को सही तरह सप्लाई नहीं करेगी मिलेगी तो अयोटा के अंदर ब्लड उतना नहीं जा रहा होगा, जब अयोटा के अंदर उतना ब्लड नहीं जा रहा होगा तो अयोटा ज्यादा से ज्यादा टाइम लेगा अगेन क्लोज होने में, ठीक है। जब वो ज्यादा से ज्यादा अगेन क्लोज होने में टाइम लेगा तो क्या करेगा, अयोटा डिले कर देगा साउंड प्रोड्यूस करने के अंदर, ठीक है। This is known as paradoxical splitting या रिवर्स स्प्लिटिंग, ठीक है। जितनी भी स्प्लिटिंग्स थी वो सारी हम इंस्पायरेशन पे सुन रहे थे, लेकिन ये अकेली हमारे पास स्प्लिटिंग है जो हम क्या करेंगे, एक्सपायरेशन पे सुनेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, डबल टिक कर लें इसके अंदर। पूछेगा ऐसी कौन सी स्प्लिटिंग है जो एक्सपायरेशन पे सुनेंगे, तो आपने बताना है कौन सी हमारी पैराडॉक्सिकल या रिवर्स स्प्लिटिंग। रीजन क्या है ये एक्सपायरेशन पे सुनेंगे, इंस्पायरेशन पे क्यों नहीं सुनेंगे? क्योंकि जो वेनस रिटर्न आना था वो आ चुका, अब तो लेफ्ट एट्रियम में ब्लड आ गया, लेफ्ट वेंट्रिकुलर के अंदर आ गया ना, तो इंस्पायरेशन का कोई रोल नहीं है इसमें, इसीलिए हम क्या करेंगे, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन ये सुनेंगे, ठीक है, opposite to the physiological splitting.
ठीक है, इतनी सी बात पे भी ये टॉपिक ये वाला क्लोज हो सकता है। ठीक है, उसने क्या किया, heard in the condition that delay the aortic valve closure, aortic stenosis patient के अंदर, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक के अंदर, normal order of the semilunar valve closure is reversed, इसलिए हमने इसको क्या बोला, रिवर्स स्प्लिटिंग बोला इसके अंदर। ठीक है, पहले क्या हो रहा था हमारे पास, पी टू डिले हो रहा था, ए टू पहले क्लोज हो रहा था, अब इसके अंदर क्या होगा, ए टू क्या करेगा, डिले कर देगा, पी टू पहले क्लोज हो जाएगा, पल्मोनरी पहले क्लोज हो जाएगा, एओर्टिक बाद में होगा। इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है, on expiration the split can be heard. Very important MCQ, double tick कर लें इसके अंदर। यहां तक किसी का कोई भी क्वेश्चन है स्प्लिटिंग में से पूछ लें, वरना फिर छुट्टी करें सारे। टॉपिक इजी था कि मुश्किल था, कार्डियक साइकिल वाला और ये वाला, समझ आई कि नहीं आई, जल्दी जल्दी बताएं, सोच नहीं गए। नहीं जी, मरमर भी करवा दे, बाकियों ने मुझे मारना है कि मैंने मरमर भी करवा दिया, थक गए हैं सारे। टफ था वो, थोड़ा सा वो टफ था क्योंकि उसके अंदर heart साउंड्स हैं, जो वो वेव्स है ना, उसने उसको टफ किया था, लेकिन आप दो से तीन दफा उसको पढ़ें वो आपको जरूर याद हो जाएगा और वो काफी इंपॉर्टेंट है। स्प्लिटिंग वाला पूरा रिवाइज करवा दूं एक दफा, ठीक है जी, एक दफा स्प्लिटिंग वाला कंप्लीट रिवाइज करवा देता हूँ। जैन मेरे ख्याल में लेफ्ट कर गया और वो क्या कहते हैं होस्ट है इस मीटिंग का, स्क्रीन शेयर नहीं हो रही जैन।
सैफ I am there.
जी जी हाँ एक मिनट,
बना दिया बना दिया।
ओके ओके अच्छा जी मैं एक दफ़ा सारा रिवाइज कर दूं। अच्छा देखो मेरी बात सुनो, यहाँ पे मैं एक दफ़ा सारा आपको ओवरव्यू दोबारा दे देता हूँ स्प्लिटिंग का। आपने हमेशा याद रखना है कि जो आपका अयोटा है ना वो पहले बंद हो रहा होता है as compare to pulmonary valve. उसकी रीजन ये होती है कि हमारा जो जितना भी वेनस बॉडी का रिटर्न है ना वो राइट साइड ऑफ heart के अंदर आ रहा होता है ना, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इसीलिए वो टाइम लेता है बंद होने में as compare to aortic valve. This is known as physiological splitting. Wide splitting वाले पेशेंट के अंदर आपने ये बताना है कि उसकी राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो रही है और पल्मोनरी वाल्व की स्टीनोसिस हो गई है। तो राइट बंडल ब्रांच और जब पल्मोनरी वाल्व स्टीनोस हो गए हैं तो जो आपका वेंट्रिकुलर राइट वेंट्रिकुलर से ब्लड है वो पल्मोनरी वाल्व के अंदर जा नहीं सकेगा सही तरह। जब उसके अंदर सही तरह वो जा नहीं सकेगा तो वो और ज्यादा टाइम लेगा क्लोज होने के लिए। This is known as wide splitting. फिर उसके बाद हमने क्या पढ़ी, फिक्स स्प्लिटिंग। फिक्स के अंदर हमेशा याद रखनी है कि आपने इसके अंदर ये बताना है कि हमेशा एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट होता है इसके अंदर। जब किसी पेशेंट के अंदर, किसी बच्चे के अंदर एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट होगा, होगा ना, तो लेफ्ट एट्रियम वाला प्रेशर भी किधर चला जाएगा, सुराख के जरिए जो सेप्टा ओपन है राइट एट्रियम के अंदर चला जाएगा। जब वो राइट एट्रियम के अंदर चला जाएगा, राइट एट्रियम का प्रेशर बढ़ गया, उतना ही प्रेशर आपका लेफ्ट राइट वेंट्रिकुलर में भी चला गया। जब राइट वेंट्रिकुलर के अंदर दोबारा उतना ही प्रेशर ज्यादा चला गया, डबल चला गया, तो वो उतना ज्यादा टाइम लेगा बंद होने के लिए। इसीलिए इसके अंदर हम क्या सुनेंगे, क्या देखेंगे, फिक्स स्प्लिटिंग सुन लेते हैं, ठीक है। पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में ये होता है कि आपका एओर्टिक वाल्व की स्टेनोसिस होगी या किसकी क्या होगी, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक होगी। जब आपकी एओर्टिक वाल्व की स्टेनोसिस होगी और क्या होगी, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक हो गया, तो इसके अंदर क्या होगा, लेफ्ट वाले एरिया को सही तरह सप्लाई नहीं मिली। जब लेफ्ट वाले एरिया को सही तरह सप्लाई नहीं मिली, एओर्टिक वाल्व उतना ही डिले करेगा क्लोज होने में, उतना ही डिले करेगा। तो इस केस के अंदर क्या करेगा, हमारा जो पल्मोनरी है वो वो तो बिल्कुल ठीक काम कर रहा है ना, वो वाली साइड तो बिल्कुल ठीक है राइट heart वाली, तो वो पहले बंद कर जाएगी और एओर्टिक वाली बाद में बंद कर जाएगी। और हम ये एक्सपायरेशन पे सुनते हैं क्योंकि इस पे वेनस रिटर्न का कोई असर नहीं होता। वेनस रिटर्न तो ठीक है, वो तो अपना काम ठीक कर रही है, ये एक्सपायरेशन पे इसीलिए सुनेंगे ना कि इंस्पायरेशन पे। पॉइंट समझ में आ गया, ये वाली बात समझ में आ गई। यहाँ तक किसी का अभी कोई भी क्वेश्चन है तो पूछ ले, मैं अभी आपको बता देता हूँ। ठीक है जी, थोड़ी गपशप करके फिर करवा दें। नहीं नहीं आसिफ, बच्चों ने मुझे गालियां देनी है, अब इतना काफी है।